नमस्कार, आप देख रहे हैं IndiaTV, मैं हूं आपके साथ पवन नारा। झारखंड में आज नोटों के बंडल निकल रहे हैं। नोटों की इतनी गड्डियां मिली हैं, इतनी गड्डियां कि कोई देख ले तो हैरान रह जाए। रांची में ईडी के एक्शन की गूंज दिल्ली से लेकर झारखंड समेत देश भर के इलाकों में सुनाई दे रही है। आपको इस कैश कांड से जुड़ा हर पहलू हम इस बुलेटिन में बताएंगे। प्रधानमंत्री मोदी ने इस कैश कांड को लेकर क्या कहा है यह भी आपको सुनवाएंगे, लेकिन उससे पहले आपको इस कैश कांड से जुड़ा इस वक्त का बड़ा अपडेट बता देते हैं। अब तक रांची में मंत्री alamgir alam के निजी सचिव के नौकर के पास घर से 30 करोड़ से ज्यादा कैश मिल चुका है। नोट गिनने के लिए मशीनें मंगवाई गई हैं। लगातार नोटों की गिनती जारी है। कर के अलावा पीएस sanjiv lal के करीबी ठेकेदार मुन्ना सिंह के घर पर भी 3 करोड़ कैश बरामद हुआ है। ईडी ग्रामीण विकास विभाग में पहले भी कार्रवाई कर चुकी है। इससे पहले विभाग के चीफ इंजीनियर वीरेंद्र को अरेस्ट किया गया, जिसके पास से करीब 100 करोड़ रुपए की प्रॉपर्टी मिली। आज फिर ईडी ने इस मामले में एक्शन लिया है, जिसके बाद नोटों की गिनती जारी है। झारखंड के जिस मंत्री के पीएस के नौकर के घर कैश मिला है, उस alamgir alam ने इस कैश कांड को लेकर क्या सफाई दी है, आइए सबसे पहले वो सुनवाते हैं।
sanjiv lal एक सरकारी मुलाजिम है, वो हमारा पीएस है और हम लोग भी जब भी पीएस वीएस सिलेक्शन करते हैं तो अनुभव के आधार पर करते हैं। इसके पहले भी दो दो मंत्री का पीएस रह चुके थे। अब हम लाए हैं, सरकारी मुलाजिम है। टीवी में आप लोग जो देख रहे हैं हम भी वही देख रहे हैं। अब ईडी का क्या निष्कर्ष आएगा बाद में बताया जाएगा।
सर आपका आपका नाम भी जोड़ा जा रहा है बार बार।
देखिए, मेरा पीएस है विभाग के, विभाग बोले बहुत सरकारी मुलाजिम है और मेरा पीएस है और हम लोग जो पीएस को रखते हैं तो अनुभवी देखकर ही रखते हैं। इसके पहले भी एक जगह नहीं दो जो दो दो मंत्री का पीएस रह चुके थे, उसी आधार पर उसको हम लोग लाए थे। अब बाकी अभी जो चर्चा चल रही है वो ईडी में, हाँ, तो वो तो जब तक उसका निष्कर्ष नहीं आएगा तब तक उस पर कुछ टिप्पणी करना उचित नहीं है।
तो मंत्री जी कह रहे हैं कि वो मेरा निजी सचिव है, सरकारी नौकर है, अनुभव के आधार पर रखा गया था, उससे मेरा कोई लेना देना नहीं। और अब इस पर ज्यादा चर्चा के लिए अतुल भाटिया मेरे सहयोगी जुड़ गए हैं। अतुल, जो ईडी ने छापेमारी की है, इसमें भूमिका किसकी है? क्या सिर्फ ये एक सरकारी कर्मचारी है जो सिर्फ रिश्वत लेता था, जिस तरह का इशारा मंत्री ने किया है, या इसकी आंच मंत्री तक भी जाएगी?
देखिए पवन, निश्चित रूप से मंत्री तक भी ये आंच जाएगी, क्योंकि जिस तरीके से ईडी ने आज जहांगीर आलम के घर से ये कैश बरामद किया है, अभी का अपडेट ये है कि अभी भी काउंटिंग चल रही है, क्योंकि जिस तरीके सुबह जब ईडी की टीम जहांगीर आलम के घर पर पहुंची थी तो वहां पर काफी भारी संख्या में कैश वहां से बरामद हुआ था, जिसको गिनना हाथों से मुमकिन नहीं था। यही कारण था कि बैंक खुलने का वेट किया गया जो आसपास के बैंक थे, और उसके बाद ईडी की रिक्वेस्ट पर वहां बैंक से जो है वो नोट गिनने की मशीनें मंगाई गई थी, जिससे ये नोट जो है वो गिने जा रहे हैं। नोटों का अंबार आप देख सकते हैं, इनको गिनने में टाइम लगेगा। ईडी का कहना है कि अभी काउंटिंग लगातार चल रही है। अभी तक जो हमें जानकारी मिली है 25 से 30 करोड़ रुपया ईडी अब तक इसको गिन चुकी है, लेकिन ये काउंटिंग जो है वो लगातार 2-3 बार उसको क्रॉस चेक किया जाता है। यही कारण है कि इसमें टाइम लग रहा है, लेकिन माना जा रहा है कि काफी भारी संख्या में ये कैश जो है वो हो सकता है। और जहां तक ये बात करें, क्योंकि जहांगीर आलम जिस तरीके से जो मंत्री हैं उनके पीएस का नौकर है, उसके घर पे ये पूरा कैश आया है। और ये पूरा जो मामला है वो जो सड़कों के जो कॉन्ट्रैक्ट होते हैं ग्रामीण इलाकों में, उसमें ये कमीशन के रूप में ईडी इसको देख रही है। पहले क्योंकि एक साल से इस पूरे मामले की इन्वेस्टिगेशन चल रही थी, लगातार ईडी इसकी इंक्वायरी कर रही थी और ईडी के जो सोर्सेज हैं उनको उनको ये पता लगा था सोर्सेज के हवाले से कि जो जहांगीर आलम है उसके घर पर बड़ी संख्या में कैश है और ये कैश जो है वो कमीशन का है। सड़कें जो ग्रामीण इलाकों में बनाई जाती थी उसका ये मोटा कमीशन है। तो ये जो कमीशन है ये एक परसेंट से लेकर पांच परसेंट तक होता था। निश्चित रूप से मंत्री जी जो है उनको भी ईडी पूछताछ के लिए बुलाएगी, जो पीएस है उसको पूछताछ के लिए बुलाएगी। ईडी की टीम जो है वो पीएस के घर पर भी मौजूद है और मुन्ना सिंह एक बिल्डर है, वहां से भी कैश ईडी ने बरामद किया है, उसको भी पूछताछ के लिए बुलाया जाएगा। तो अभी जो ये कैश की रिकवरी है उसकी काउंटिंग यहां पर लगातार चल रही है। लेकिन पवन, यहां पर सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि ईडी ने जब इस पूरे मामले का खुलासा हुआ था तो बाकायदा चीफ सेक्रेटरी को इसकी इन्वेस्टिगेशन के लिए लिखा था, लेकिन कोई भी कार्रवाई जो है वो सरकार की तरफ से नहीं की गई। खास बात यह है कि वो जो सीक्रेट लेटर ईडी ने लिखा था चीफ सेक्रेटरी को, वो भी ईडी ने इन रेट्स के अंदर बरामद किया है, जिससे ये पता लगता है कि किस तरीके से बड़े जो बड़े लेवल पे ये पूरा जो करप्शन का जो मामला है वो चल रहा था। इसके अलावा ट्रांसफर पोस्टिंग के कई डॉक्यूमेंट जो है वो ईडी ने वहां से रिकवर किए हैं, जिनमें किन कैंडिडेट्स को कहां लगाना है, बीडीओ है, कई लोग हैं जिनकी ट्रांसफर पोस्टिंग कहां करनी है, इस बात के जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो भी ईडी ने रिकवर किए हैं। तो पूरा ये जो जो घोटाला है, निश्चित रूप से मंत्री जो है उनको भी ईडी अब पूछताछ के लिए बुलाएगी।
जी।
काउंटिंग अभी चल रही है और जो कैश है वो अभी काफी भारी संख्या में, जिसकी लगातार गिनती जो है वो नोट गिनने की मशीन से की जा रही है। जी पवन।
तो कुल मिलाकर मंत्री ग्रामीण विकास के थे, सड़क बनती थी, कमीशन मिलता था, इस दायरे को लेकर ईडी जांच कर रही है और आंच मंत्री तक भी पहुंचेगी। आपका बहुत बहुत शुक्रिया अतुल इस जानकारी के लिए। Jharkhand Cash Kand पर आज प्रधानमंत्री मोदी भी बोले। प्रधानमंत्री मोदी ने नोटों के पहाड़ को मिलने को लेकर विपक्ष पर करारा अटैक किया। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि झारखंड में नोटों के पहाड़ मिल रहे हैं। मोदी ने कहा कि मैं जब विपक्ष की लूट बंद करता हूं तो ये मुझे गाली देते हैं। प्रधानमंत्री ने साफ कहा कि जो घोटाला करेगा वो जेल जाएगा।
मैंने कहा मैं रुपया एक भेजूंगा, एक पाई भी किसको खाने नहीं दूंगा, और जो खाएगा वो जेल जाकर के खाना खाएगा, जेल की रोटी चबाएगा। आपने देखा होगा, अभी घर जाओगे तो टीवी पे देखना, आज यहां पड़ोस में झारखंड में नोटों के पहाड़ मिल रहे हैं, नोटों के पहाड़। लोगों का चोरी किया माल पकड़ रहा है मोदी वहां। अब मुझे बताइए, मैं चोरी बंद कर दूं, इनकी कमाई बंद कर दूं, इनकी लूट बंद कर दूं, तो मोदी को गाली देंगे कि नहीं देंगे? देंगे कि नहीं देंगे? लेकिन गाली खा करके मुझे काम करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए? आप मुझे बताइए, मुझे आपकी पाई पाई बचानी चाहिए कि नहीं बचानी चाहिए? आपके हक का पैसा बचाना चाहिए कि नहीं बचाना चाहिए?